नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है KrMannu के तरफ से। और स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने BACKBONDING और p-block वाले लेक्चर को आगे। डेफिनेटली आप लाइव मोड में लेक्चर अटेंड करते हैं और फिर बाद में रिकॉर्डिंग मोड में भी बहुत सारे लोग देखते हैं। मैं बार-बार बोलता हूं कि लाइव मोड में अटेंड करना बेटर होता है। वजह है कि उस समय आप अपने डाउट्स तुरंत ऑल ऑफ सडन रेज कर सकते हैं। जब आप रिकॉर्डिंग मोड में देखते हैं तो डाउट्स, छोटे-मोटे डाउट्स भी अगर आए या बड़े भी डाउट्स आए तो आप अपने आप को टाल मटोल के थ्रू नेग्लिजेंस एक शो करते हैं खुद से, वो हो जाता है। हम भी अगर देखें तो वो हो जाएंगी चीजें, उसमें कोई दो राय नहीं है। और आप लोगों के लिए एक बात मैं बोलूं, आप लोग ज्यादा परेशान रहते हैं कि वीडियो डाउनलोड कर लो, वीडियो डाउनलोड कर लो। ये डाउनलोड वाउनलोड का चक्कर छोड़िए। जितने भी अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है, जिनको रैंक देनी है, जिनको लर्न करना है अच्छे से, वो ये डाउनलोड वाउनलोड के चक्कर में नहीं पड़ते हैं, क्योंकि ये एक सहारा है। जैसे ही आपके दिमाग में एक मेंटल सपोर्ट आ जाएगा कि डाउनलोड से हम बाद में दोबारा लेक्चर को देख सकते हैं, तो उस मेंटल सपोर्ट की वजह से यकीन मानिए आपकी लापरवाही बढ़ जाएगी। ये आपकी उम्र, मेरी उम्र हो या किसी 60 साल के बूढ़े व्यक्ति की उम्र हो, हर किसी में ये चीजें होती है। जब उसको पता है कि मेरे को एक सपोर्ट है तो वो लापरवाह हो जाता है। जब सपोर्ट नहीं है तो वो पूरा अवेयरनेस, पूरी सावधानी के साथ, पूरी तत्परता के साथ लगता है अपने काम में। इसलिए ये सब चक्कर में ज्यादा ना रहें, अपनी क्लासेज अच्छे से करें, नोट्स अच्छे से बनाएं और क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए मैं जो कुछ भी देते जाऊंगा वो फॉलो करेंगे। और उसके बाद आपके पास तो जो आप लोग तो खुद उस कैटेगरी के स्टूडेंट है कि दुनिया भर का मटेरियल, 10 कोचिंग का मटेरियल आप लोग जमा करके रखते हैं, नहीं तो अगर मान लीजिए किसी कोचिंग के मटेरियल में आपको BACKBONDING का टॉपिक मिल जाए तो जहां जहां जिस कोचिंग के टॉपिक में मिले सबका बना डालिए, आराम से अपने लेक्चर को पढ़ने के बाद बनेगा। BACKBONDING केमिकल बॉन्डिंग का एक 2 लाइन का टॉपिक है जो हमने लेक्चर 1 में बस शुरू के 2 मिनट में किया था कि एक intramolecular Lewis acid base reaction है जो डेटिव बॉन्ड के थ्रू होता है, उससे ज्यादा BACKBONDING में कुछ नहीं है। और बट उसके जब अलग-अलग, जब उसके कॉन्सेप्ट्स हमने लगाने स्टार्ट किए तो p-block में एकदम धमाकेदार तरीके से लगा। इनफैक्ट केमिकल बॉन्डिंग के बॉन्ड एंगल, बॉन्ड लेंथ से लेकर के एसिडिक प्रॉपर्टी से लेकर के स्टेबिलिटी, बहुत ज्योमेट्री से बहुत सारी चीजों में लगा। और ये सारे एग्जांपल्स अपन p-block से उठा रहे थे। हमने बहुत सारे एग्जांपल्स किए हैं पीछे, एग्जांपल नंबर मेरे को याद नहीं है, अगर आप में से कोई एक बार सजेस्ट कर दे कि एग्जांपल नंबर क्या होगा। I think शायद 15 या 16 कुछ हुआ था लास्ट, लास्ट क्या हुआ था मेरे को ध्यान नहीं है, हालांकि मैं चाहूं तो निकाल सकता हूं अपने फोन से। और जब भी आप ऐप से देखें वीडियो, वीडियो क्वालिटी रेज करने के लिए आप यूट्यूब से कोई वीडियो स्टार्ट कर लें और उसके बाद उसका पिक्सल हाई कर लें, ऑटोमेटिकली यहां भी बेटर हो जाएगी।
हाँ, फिफ्टींथ नंबर एप्लीकेशन हमने लास्ट में लिया है B C L three, A L C L three, G A C L three, I N C L three, T L C L three पर, ठीक है। अब नेक्स्ट एप्लीकेशन वहां से आगे बढ़ाऊं मैं, अच्छे से देखेंगे। पहले मैं लेता हूं एक सिंपल एग्जांपल, फिर धीरे धीरे अच्छे एग्जांपल की तरफ जाऊंगा। P C L three, sorry, P F three, P C L three, P B R three and P I three. इसमें बॉन्ड एंगल मेरे को डिस्कस करना है, ठीक है। A B C D, A B C D decreasing order आपको बताना है। जल्दी से आप अपना दिमाग लगाएं। बॉन्ड एंगल कौन से फैक्टर से आपने बॉन्ड एंगल, अ, यहां पे किया है वो समझना और समझाना जरूरी है मेरे को। P F three, P C L three, P B R three, जल्दी से मैं इंतजार कर रहा हूं व्हाट्सएप ग्रुप में। Down the group, down the group. और कोई बताएं? सिर्फ एक जवाब आया है अभी तक। हम्म, P F three, P C L three, P B R three, P I three की bond angle, bond angle. I am still waiting. Bottom to top increases due to effective BACKBONDING. किसी ने बोला है क्योंकि आपके पास अब आप आराम से सोचें, आप डजेंट मैटर कि आप रिकॉर्डिंग देख रहे हैं कि लाइव देख रहे हैं, आपके लिए एक मैं सॉल्व कर दूं वो तो बड़ा इजी हो जाएगा। किसी ने बताया A greater than B, A greater than B greater than C D greater than D, मतलब अप द ग्रुप। ठीक है, आप किसी भी मोड में देख रहे हो उससे फर्क नहीं पड़ता। आपके सामने जो क्वेश्चन आया, अब आपके सामने कॉन्सेप्ट है बॉन्ड एंगल के लिए बेंड्स रूल भी है, बॉन्ड एंगल के लिए साइज भी है, बॉन्ड एंगल के लिए बहुत सारी बातें हैं, BACKBONDING है। आखिर आप कौन सी चीजें इस तरीके से लगा रहे हैं? अभी भी जवाब नहीं दे रहे हैं आप लोग, बताइए। अफजल ने दिया D greater than C greater than A greater than B, मतलब उन्होंने पी एफ थ्री को ज्यादा किया है पी सी एल थ्री से, और फिर डाउन द ग्रुप बढ़ाया है उन्होंने bond angle. Good. P I three फिर डिलीट मार लिया सोनू ने। In P F three back bonding is effective, in P F three back bonding is effective but no effect on hybridization. ठीक है, बाकी लोग जवाब ही नहीं दे रहे हैं, कसम खा के बैठे हुए हैं गंगा मैया की। ऐसे कैसे होगा दोस्त, बताइए। मैं व्हाट्सएप ग्रुप खोल के बैठा हूं कि आप लोग कुछ रिप्लाई करेंगे। चलिए मैं ही सॉल्व करता हूं, अब आप लोगों से उम्मीदें ना की जाए, आप लोग नाराज हो गए हैं लग रहा है। ठीक है, चलिए मैं सॉल्व करता हूं, आ जाइए क्योंकि टाइम भी आप लोग ले रहे हैं। सबसे पहले देखना है, अब देखिए जब आप लाइव देखते हैं तो कभी-कभी कुछ लोगों को लगता है कि अरे यार टाइम किल हो रहा है, लेकिन जी नहीं, ये चीज ना सोचें। कभी-कभी थोड़े लॉसेज करने पड़ते हैं बड़े फायदे के लिए। ठीक है, और पी आई थ्री है एक अपना, तो इन तीनों में तो दोस्त BACKBONDING का कोई सवाल ही नहीं है।
और सेंट्रल एटम सेम है। सेंट्रल एटम जब छोटा होता है तो बीपी बीपी रिपल्सन बढ़ता है और उस समय में बॉन्ड एंगल बढ़ते हैं। यहाँ पे BACKBONDING है बट इधर से इधर नहीं है। BACKBONDING का डायरेक्शन ये है, अच्छे से देखेंगे। 2p से निकला और 3d में गया और जिधर गया उधर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये BACKBONDING इनइफेक्टिव होगा। तो हाइब्रिडाइजेशन पे फास्फोरस का तो हाइब्रिडाइजेशन वही रिटर्न करेगा, इनइफेक्टिव BACKBONDING, तो हाइब्रिडाइजेशन वही रहेगा इसका sp3। तो थोड़ा सा एक स्लाइट मल्टीपल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा पीएफ बॉन्ड में, स्लाइट मल्टीपल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा पीएफ बॉन्ड में, जिससे थोड़ा बहुत रिपल्सन बढ़ेगा। अच्छे से देखेंगे पीएफ बॉन्ड, ठीक है। यही वजह से इसकी बॉन्ड एंगल 90 डिग्री से ऊपर है, मतलब, अ, ज्यादा होगी बीपी बीपी रिपल्सन की वजह से, क्योंकि मल्टीपल बॉन्ड का कैरेक्टर आया है रिपल्सन में। अच्छे से देखेंगे पीआई की तरफ, अ, स्ट्रेट आपने बोला है, चलिए गुड। अब नीचे ध्यान से देखें, अब मेरी बातों को समझे आप। सबसे पहले BACKBONDING से हाइब्रिडाइजेशन तो कोई चेंज हो रहा नहीं, हाँ पीएफ बॉन्ड में थोड़ा सा मल्टीपल बॉन्ड का कैरेक्टर आ रहा है। पीएफ थ्री का बॉन्ड एंगल हमने आपको करवाया था, आपको याद हो तो पीएच थ्री नाइनटी फोर और पीएफ थ्री नाइनटी एट डिग्री हमने करवाया था। अब इन सब में क्या लगेगा, BACKBONDING है नहीं, लेकिन थर्ड पीरियड का एलिमेंट बड़ा होता है दोस्त, और फोर्थ पीरियड का तो और बड़ा होगा, फिफ्थ पीरियड का तो काफी बड़ा होगा, तो यहाँ से ग्रुप रिपल्सन ज्यादा होगा, समझ गए। तो सबसे इफेक्टिव रिपल्सन तो पी आई थ्री में होगा, सबसे इफेक्टिव रिपल्सन तो यहाँ होगा, होगा ना। इसीलिए डाउन द ग्रुप एकदम क्लियर बॉन्ड एंगल बढ़ेगा। लेकिन ये सोच के अगर आपने जवाब दिया है increases due to increasing size of terminal groups, increasing size of terminal groups, repulsion बढ़ गया। लेकिन जवाब अगर ये सोच के दियो तो सही है, क्योंकि देखो वहाँ भी BACKBONDING है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे रिपल्सन नहीं है, यहाँ रिपल्सन है, अ लिटिल बिट थोड़ा सा रिपल्सन है, अच्छे से देखेंगे आप, थोड़ा सा रिपल्सन है, ठीक है। तो यहाँ मल्टीपल बॉन्ड रिपल्सन है, मल्टीपल बॉन्ड रिपल्सन है, ठीक से देखें। अगर आप इसको कंपेयर कर ले पीएच थ्री से, ठीक है, वर्सेस पीएच थ्री से, तो पीएच थ्री में बॉन्ड एंगल ऑलमोस्ट 90 होता है, 93.8 मतलब 94 डिग्री आप कह सकते हैं।
बॉन्ड एंगल PH3 में इतना होता है। PH3 से अगर बेंट्स रूल लगाए तो according to Bent's rule bond angle घट जाएगा। According to Bent's rule more electronegative terminal atom तो एंगल घटेगा। बट एंगल बढ़ा क्यों? बट एंगल बढ़ा क्यों? तो due to multiple bond repulsion. समझ रहे हैं ना चीजों को? इसीलिए हमने बोला था कि बेंट्स रूल सबसे बाद में लगता है, इवन मल्टीपल बॉन्ड रिपल्सन भी उस पर भारी हो जाता है। सबसे बाद में बेंट्स रूल लगता है, मल्टीपल बॉन्ड रिपल्सन भी उस पर भारी हो जाता है। ठीक है, तो PF3 का बॉन्ड एंगल 98 है, इसका बॉन्ड एंगल फाइनली 98 हो गया और इसका बॉन्ड एंगल 93.8 मतलब 94 डिग्री है, क्योंकि जबकि यहाँ पर बेंट्स रूल से कम होनी चाहिए, लेकिन ये multiple bond character, but group repulsion इससे बड़ा फैक्टर होगा हमेशा, इसीलिए PCl3 और बड़ा। अब PCl3 की बॉन्ड एंगल पर आइए, ये 98 और ये बॉन्ड एंगल 101। बहुत सारे बुक में मैंने देखा है, बहुत सारे किताबों में मैंने देखा अच्छे अच्छे ऑथर के कि बॉन्ड एंगल PF3 का वो ज्यादा लिखते हैं PCl3 से ड्यू टू BACKBONDING. बहुत सारे बुक्स में देखा है, मतलब शायद ऑथर का नाम ले लूं तो आप लोगों को शर्म आने लगे, ठीक है, शायद अगर ऑथर का नाम ले लूं तो शर्म आने लगे, लेकिन ये गलत है, अच्छे से जान लीजिए गलत है ये। आप अच्छे से इंटरनेट पे अच्छे वेबसाइट पे ढूंढ लीजिए, आपको मिल जाएगा इसका सही वैल्यू। विकिपीडिया पे देख लीजिए ना, दोनों की वैल्यू मिल जाएगी 9801। तो इस तरह से BACKBONDING के कारण लगा हुआ चीज गलत है, क्योंकि BACKBONDING से इसका पेयर डिलोकलाइज नहीं हो रहा, इसका हो रहा है और इसके हाइब्रिडेशन पे फर्क नहीं पड़ रहा है, और थोड़ा सा बीपी बीपी रिपल्सन एकदम हल्का लिटिल बिट आ रहा है, वजह मल्टीपल बॉन्ड रिपल्सन की वजह से। तो पहला पेज आप स्क्रीनशॉट ले। हम लोग अब धीरे धीरे इसमें तुरंत तुरंत एग्जाम्पल में एरिया चेंज कर लेंगे कि कब क्या लगाना है कब क्या लगाना है। जल्दी से आप स्क्रीनशॉट ले इसका please. Next application, application number, uh, 17, 17 अच्छे से देखिए, CF2 CCl2, ठीक है, इसमें मैं एसिडिक स्ट्रेंथ जानना चाह रहा हूं।
फिर से सोचे आप, इनकी स्टेबिलिटी, ये अनस्टेबल सिस्टम है, इनकी स्टेबिलिटी पर बात करना बेमानी होती है, हालाँकि कर सकते हैं लेकिन नहीं करनी चाहिए। जैसे एच माइनस होता है तो एच माइनस की स्टेबिलिटी पर क्या आप बात करेंगे, वो तो उसका प्रेजेंस तो हाईली अनरियलिस्टिक है हाइड्राइड फ्री स्टेट में। तो C F two C C L two की स्टेबिलिटी नहीं बोलनी चाहिए, लेकिन इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ हम कंपेयर करेंगे। तो इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ सवाल है ए या बी किसकी ज्यादा होगी, सी एफ टू की या सी सी एल टू की, कौन सा फैक्टर आप लगाना चाहेंगे, सोचे। C C L two more acidic, हमारे सूर्य प्रसाद ने जवाब भेजा है सी सी एल टू ज्यादा एसिडिक होगी। बाकी लोगों का भी ख्याल देखें। किसी ने पूछा सर कार्बन सिंगलेट कंसीडर करना है या ट्रिपलेट, तो भाई साहब आपको, आपके सामने क्वेश्चन है, अब आप क्या कंसीडर करते हैं देखते हैं जरा, सिंगलेट कंसीडर कर रहे हैं या ट्रिपलेट कंसीडर कर रहे हैं। सोनू ने लिखा बी मोर देन ए, मतलब सी सी एल टू। अभी तक दोनों लोगों ने जवाब दिया C C L two is more acidic. Sujit ने जवाब दिया सी सी एल टू मोर। अभी तक सारे लोगों ने जवाब दिया C C L two is more acidic. आइए मैं लगाता हूं, देखिए सी एफ टू और सी सी एल टू, इसमें BACKBONDING नहीं है और इसमें BACKBONDING है। Two P pi three D pi. Fartiyal ने भी लिखा है सी सी एल टू ज्यादा, more back bonding decreases the acidic strength of C F two, इसकी BACKBONDING ज्यादा इफेक्टिव। चलिए आइए, तो इसमें वैकेंट नहीं है, इसमें है, तो two P pi three D pi ineffective, चूंकि यहां पर इसकी ऑक्टेट कंप्लीट है तो इनइफेक्टिव BACKBONDING.
यहाँ नहीं है, यहाँ है, इफेक्टिव है। अब आ जाए, इस तरीके से अगर आप जल्दबाजी में सोच रहे थे तो गलत सोच रहे थे। क्या गलती की है आपने, गौर करें। पहला मॉलिक्यूल में आपने कर लिया कि नहीं है, एक्चुअली है, किधर है, ध्यान से देखें, कार्बन के पास है, वैकेंट दिख रहा है, और पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। हमने आपको पहले बोल दिया था इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है फिर तो इफेक्टिव होगा। तो 2p से निकला और 2p में गया, इफेक्टिव BACKBONDING. समझ में आना चाहिए अब क्यों इफेक्टिव हुआ, अच्छे से देखें। और इस वाले में थोड़ी सी अगर आपने लापरवाही बरती तो आपकी चीजें गलत हो सकती है। इसमें भी इधर से इधर नहीं होगा, इधर से उधर होगा, ध्यान से दें ठीक से, ये होगा, मतलब थ्री डी नहीं थ्री पी यूज होगा, टू पी में जाएगा, तो two p pi three p pi ये भी इफेक्टिव होगी। आराम से सुने मेरी बातों को। मेरा सवाल है, ऊपर वाले में तो सर समझ में आई ये बात कि उस वाले में BACKBONDING नहीं कराना एक गलती है, चूंकि कार्बन के पास सर वैकेंट, अ, है, इसलिए BACKBONDING रिवर्स डायरेक्शन में होगा। बट सर इस वाले में यहां पर वैकेंट थ्री डी है, तो ये वाला BACKBONDING क्यों नहीं होगा, ये वाला BACKBONDING क्यों हुआ? यहां भी तो ऐसे है। और आपने सर समझाया है कि डी वाली BACKBONDING पी के रिस्पेक्ट में इफेक्टिव होती है। मेरे सवालों को देखिए, मैं ही सवाल कर रहा हूं, मैं ही जवाब भी दे रहा हूं, क्योंकि बहुत लोगों के मन में आएंगी चीजें, ठीक है। हर तरह के स्टूडेंट है, हर तरह के टीचर होते हैं, हर लोगों के मन में एक ही बात आए जरूरी नहीं है। तो आप ये कह सकते हैं कि सर इसमें पी वाली BACKBONDING टू पी का थ्री पी से है और उस केस में टू पी का थ्री डी से है, सो सर वो BACKBONDING इफेक्टिव होनी चाहिए। लेकिन आप मेरे पॉइंट को जरा नजरिए को देखें, डेफिनेटली आप सही भी बोल रहे हैं थोड़ी एक हद तक, बट ये सोचे कार्बन का पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिखा और आपने BACKBONDING में एंगेज कर दिया, जबकि कार्बन खुद उसकी, उसको कमी है। नहीं समझे? अरे भाई साहब, आपके भी कटोरे में सिक्के, आपके भी पॉकेट में सिक्का और भिखारी के भी कटोरे में सिक्का पड़ा हुआ है, दोनों सिक्का है, कौन डोनेटेबल है? जबकि भिखारी का दिखता है, आपके पॉकेट का दिखता नहीं, छुपा हुआ है, भिखारी के कटोरे का दिखता है, ठीक है, वो विजिबल है। तो डोनेटेबल क्या भिखारी के कटोरे का सिक्का ज्यादा डोनेटेबल है, वो देने लायक है, निकाल के किसी को दे दो? नहीं, आपका डोनेटेबल है जबकि आपका नहीं दिखता है, इसका दिख रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो डोनेटेबल हो गया, क्योंकि वो खुद भिखारी है। भिखारी क्यों देगा दूसरे को भाई, वो खुद कमी है। इसीलिए ये BACKBONDING इफेक्टिव दिख रही है इससे, लेकिन बावजूद इसके इस डायरेक्शन में नहीं होगी क्योंकि कार्बन के साइड पर खुद इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो ये वाली भी। अब मैंने बोला एसिडिक स्ट्रेंथ किसमें ज्यादा है, जाहिर सी बात है इसमें वैकेंट ऑर्बिटल इंगेज हो गया इसमें वैकेंट इंगेज हो गया two p pi two p pi से, और इसमें वैकेंट इंगेज हो गया two p pi three p pi से। तो वैकेंट ऑर्बिटल इंगेज इसमें ज्यादा इफेक्टिवली है, ये इसलिए लेस एसिडिक होगा। समझ में आया? Vacant two p atomic orbital gets engaged more effectively, इसीलिए लेस एसिडिक होगा। तो इस क्वेश्चन का देखो, आप लोग बार-बार आप लोगों से बोलता हूँ जवाब की हड़बड़ी में ना जाए, क्योंकि जवाब तो एक सही होगा ही, जवाब तो एक सही होगा ही, या तो ए ज्यादा होगा या बी, तो जवाब तो सही होने के चांसेस आपके 50% है। आप नहीं भी कॉन्सेप्ट जानते हैं तब भी इंपॉर्टेंट है एक एक लाइन सही होना। पहला, ये डायरेक्शन आपने काटा है, नहीं लिया है, ये भी जरूरी है। दूसरा, ये भी डायरेक्शन आपने काटा है, ये भी जरूरी है समझना। तीसरा, इन दोनों में क्यों आपने इसको रिजेक्ट किया और इसको ऑप्ट किया, ये भी समझना जरूरी है। तो सारे मुश्किलों से निकलते हुए फाइनली हुआ हमारा कि ऊपर वाला कम एसिडिक है, नीचे वाला ज्यादा एसिडिक है, कार्बीन, अ, ये वाला डाइक्लोरो वाला फॉर्म, ठीक है। तो इस पेज को आप कैप्चर करें, कोशिश करें। अगले पेज में मैं नया एग्जांपल लेकर के आ रहा हूं। आइए नेक्स्ट एप्लीकेशन, फिर अच्छे एप्लीकेशन पर धीरे धीरे मैं ले चलता हूं आपको। C C N whole three minus, हमने एक मॉलिक्यूल लिया, आपको इसमें इसका हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन और शेप डिस्कस करना है, बस आराम से सोचें। दो चीजें हमने दी है, hybridization of carbon and shape discuss करना। C C N whole three minus, जवाब आने शुरू हो गए हैं। Surya Prasad tetrahedral structure and trigonal pyramidal shape, ठीक है, शेप की बातें कर रहा हूं, ट्राइ-, ट्राइगोनल पिरामिडल, पिरामिडल शेप आया।
बाकी लोगों के जवाब का भी इंतज़ार है। अभय ने लिखा है शेप ट्राइगोनल पिरामिडल। जल्दी से जवाब दें। अरे एक लाइन में तो लिखना है यार, इसमें क्या इतना सिंपल एग्जांपल, इतने सारे एप्लीकेशन करवाने के बाद आप लोग इतना इंतज़ार करवा रहे हैं, बताइए। हाँ, Inorganic से डर नहीं लगता है साहब। कुमार मन्नू सर क्वेश्चन कुछ से कुछ देते रहते हैं, डर वहाँ से लगता है। हाँ जवाब आया, गुड। ट्राइगोनल पिरामिडल, तो डर क्यों लग रहा है आप लोग? एकदम तेज़ी से जवाब दे भाई, जिनके मन में जो जवाब आ रहा है एकदम तेज़ी से दे। ना, कसम खा के बैठे हुए हैं सब लोग। फिर किसी ने लिख के भी अपना मिटा लिया। अरे अब एक भाई साहब ने ट्राइगोनल प्लेनर लिखा है, प्रियांशु, मतलब ये शायद सुजीत, इन्होंने अपना नाम एक बार बताया था। इनका जवाब अब बाकी लोगों से अलग है, क्योंकि पाँच छह लोगों ने जो भी जवाब दिया ट्राइगोनल पिरामिडल दिया, इन्होंने प्लेनर कर दिया। तो प्रियांशु जो भी हैं आप, शायद सुजीत हैं, आप प्लेनर किस हिसाब से निकाले भाई? अब इतने सिंपल क्वेश्चन में आपने प्लेनर कैसे बनाया? अब आपको ये जवाब देना, इतने सिंपल क्वेश्चन में आपने प्लेनर कैसे बनाया, अगर आपने बनाया तो? क्योंकि बाकी सभी लोग पिरामिडल दे रहे हैं, अच्छी बात है, गुड, और होना भी चाहिए।
ट्राइगोनल बाय पिरामिडल तो नहीं होगा, ट्राइगोनल पिरामिडल बोले, जो भी बोल सकते हैं, जो भी लोग बोल रहे हैं। गुड, फरतियाल ने भी जवाब दिया sp3 trigonal pyramidal, very good. Obvious सी बात है, लेकिन एक साहब ने ये प्लेनर लिखा है, आपको लिखना है, बताना है कि आखिर क्यों। मैं आप ही के लिए वेट कर रहा हूं, अदरवाइज मैं एक्सप्लेन करना शुरू कर देता। आपने क्या सोच के ट्राइगोनल प्लेनर कर दिया है? नहीं जवाब देंगे प्रियांशु सर? सर टाइपिंग मेरा पुअर है। अच्छा टाइपिंग पुअर है तो आप वॉइस में भेज दीजिए ना, वॉइस में भेज दीजिए, मैं सुन लूँगा कि आखिर क्या सोच के आपने प्लेनर बोला, या फिर पिरामिडल लिख रहे थे प्लेनर चला आया। अच्छा रेजोनेंस, वाह दिमाग लगाया आपने रेजोनेंस। चलिए रेजोनेंस दिमाग लगाया है साहब ने, इसलिए प्लेनर लिखा है, ठीक है। तो आ जाइए मैं बातें करता हूँ। जाहिर सी बात है ये पिरामिडल होगा जब आपने वैकेंट को पहले डिस्कस कर लो, यही है आपका सीसीएन होल थ्री क्लोराइड की तरह है। तो आप वैकेंट को डिस्कस कर लो, इसके पास कोई वैकेंट तो दिख नहीं रहा, इसने चार बॉन्ड बनाया हुआ है, तो क्या आप BACKBONDING कर देंगे? BACKBONDING नहीं कर पाएँगे। ध्यान से सुने, जब BACKBONDING नहीं करेंगे, क्योंकि इसके पास चारों बॉन्ड इसने बनाया हुआ है, आराम से सुने, तो हाइब्रिडाइजेशन कार्बन की sp3 हुई और पिरामिडल हुआ, पहली बात। दूसरी बात, अब किसी ने, इसलिए लाइव क्लास का एक अपना मजा है, किसी ने रेजोनेंस निकाला। अगर आप लाइव में नहीं होते तो ये रेजोनेंस कोई बोलता नहीं, और अगर बोलता नहीं तो मैं रेजोनेंस की बात नहीं करता, रेजोनेंस करवा के नहीं चेक करता मैं। तो डेफिनेटली लग रहा है कि रेजोनेंस तो हो सकता है। तो अब सेकंड वाली चीजों पर आ रहा हूँ मैं, ध्यान से।
अच्छे से देख लूँ मैं, तो रेजोनेंस तो हो रहा है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। तो जब रेजोनेंस हो जाएगा तो उस सिचुएशन में ये पेयर यहाँ से हट जाएगा, हटेगा ना। और जब पेयर हटा तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्या बनेगा, सी डबल बॉन्ड, अच्छे से देखिए, C double bond C double bond N minus, सही से देखें बना, और इधर सिंगल बॉन्ड, इधर सिंगल बॉन्ड। अब ये sp2 हो गई और ये sp हो गई। अब मेरा ये पॉइंट है, आप ये तो समझ ही पा रहे होंगे रेजोनेंस से हुआ प्लेनर हुआ, लेकिन मेरा ये सवाल है इस वाले में, सॉरी sp नहीं, क्या था, क्या लिख रहा था यहाँ मैं, आ, क्या लिख रहा था, कुछ लिख रहा था, भूल गया मैं, ध्यान से, एनीवेज, तो हाँ यहाँ वाले में sp2, यहाँ वाले में sp3, ये लिख रहा था। मेरा ये कहना है अब सिस्टम को देखें कंजुगेटेड और क्यूमुलेटेड, क्यूमुलेटेड और कंजुगेटेड, दो सिस्टम है आपके पास। जाहिर सी बात है अगर कंजुगेटेड और क्यूमुलेटेड की बात करें तो इस सिस्टम से ज्यादा स्टेबल ये सिस्टम होगा, इससे ज्यादा स्टेबल ये सिस्टम होगा। तब तो यदि रेजोनेंस करवाएँगे आप तो आप अच्छे से इस बात को सोच लें कि ये वाला फॉर्म इस फॉर्म से ज्यादा स्टेबल होगा। यदि ये ज्यादा स्टेबल हुआ तो इसका कंट्रीब्यूशन रहेगा हाइब्रिड में, और जब हाइब्रिड में रहेगा तो थोड़ा सा भी अगर पिरामिडल हुआ ना तो पिरामिडल ही कहलाएगा। मेरी बात समझे, ये तो फ्लैट प्लेनर होगा, लेकिन अगर 120 के जगह बॉन्ड एंगल 118 भी पहुँच जाए तो उसको पिरामिडल ही बोल सकते हो। तो इसका भी कंट्रीब्यूशन, इसका भी कंट्रीब्यूशन, हाइब्रिड में दोनों का कंट्रीब्यूशन है। अगर आप रेजोनेंस से जाए तो इसका कंट्रीब्यूशन हाइब्रिड में ज्यादा होगा, बहुत क्लियर है। कंजुगेटेड सिस्टम का स्टेबिलिटी ज्यादा है तो इसका कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा। तो ओवरऑल जब आप निकालेंगे तो ओवरऑल आपका क्या आएगा, ओवरऑल पिरामिडल आ गया, क्योंकि अगर 118 पर भी पहुँचा, ठीक है, हाँ सही लिखा है, अगर 118 पर भी पहुँचा तो वो पिरामिडल होगा। तो आपने रेजोनेंस लगाया, इसमें कोई दो राय नहीं है, आपने ये वाला बनाया और प्लेनर किया, बहुत सही किया, लेकिन आप साथ में ये नहीं देखे कि ये वाला फॉर्म क्या अनस्टेबल फॉर्म था। बिल्कुल अनस्टेबल फॉर्म नहीं था। सी ट्रिपल बॉन्ड एन के फॉर्म के साथ एक कंजुगेटिव सिस्टम एक स्टेबल फॉर्म होता है, तो हाइब्रिड में दोनों का रोल होगा। अगर इसका कंट्रीब्यूशन हाइब्रिड में थोड़ा भी गया, थोड़ा भी गया तो ओवरऑल तो पिरामिडल ही रहेगा। तो कुल मिलाकर के आपका पिरामिडल हुआ, ठीक है। ध्यान से सुने, अब मैं बातें कर रहा हूँ, ये वाले भी गलत हैं और ये वाले भी गलत हैं, ये भी गलत है और ये भी गलत है।
दोनों गलत है। कहां पे पॉइंट अब क्या है सर, क्या गलती है, जरा देखिए अच्छे से। आप लोग इतनी ऊंचाई पे चले गए और अभी तक इस बात को समझे नहीं। आप लोगों ने इतना सारा कोऑर्डिनेशन पढ़ा है, है? और कोऑर्डिनेशन जेआरएफ वाले साइनाइड लिगेंड और कार्बोनिल लिगेंड से तो खेलते हैं, जेआरएफ वाले साइनाइड और कार्बोनिल लिगेंड से तो खेलते हैं, उन्हीं के लिए तो बना है, ग्रेजुएशन वाले के लिए बना है साइनाइड और कार्बोनिल लिगेंड का एरिया, ग्रेजुएशन वालों को पूछा जाता है, बाइडेंटेट ट्राइडेंटेट ट्राइडेंटेट माना जाए वो लोग। तो साइनाइड और कार्बोनिल को आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि आपका जो ये सीएन ग्रुप है इसके पास vacant pi star two P anti bonding molecular orbital होगा दोस्त। क्या मैं सही हूं? K K L L pi two P X mixing के वजह से pi two P Y two two sigma two P Z और pi star two P X pi star two P Y, ये आपकी वैकेंट है pi star two P anti bonding molecular orbital. CN और सीओ में आप एंटी बॉन्डिंग एक सेकंड के लिए नहीं भूल सकते हैं, या उसके जैसे वालों में, लाइक वालों में, एनओ वालों में, एनओ प्लस में, सीओ में, सीएन माइनस में। तो कहानी क्या है, इसके पास एमओटी के अकॉर्डिंग ये है, है तो होगा क्या, ये ध्यान से सुनेंगे आप, टू पी से निकलेगा और पाई स्टार टू पी में जाएगा, मतलब यहां का ट्रिपल बॉन्ड सुरक्षित रहेगा। अच्छे से देखें, यहां का ट्रिपल बॉन्ड सुरक्षित रहेगा, जबकि इस रेजोनेंस के ये बॉन्ड ऑर्डर सीधे यहां पर आपने दो कर दिया, बट ये वाला ट्रिपल बॉन्ड सुरक्षित रहेगा, पाई स्टार टू पी में जाएगा और इफेक्टिव BACKBONDING होगा, ये इफेक्टिव BACKBONDING होगा क्योंकि सिमेट्री वाले ऑर्बिटल्स हैं, इफेक्टिव BACKBONDING होगी। अच्छे से देखें, आपको पाई स्टार टू पी आता है बनाने, ये देखिए, अगर आप मान लीजिए ये आपने लिया टू पी वाई, ठीक से देखो, और ये आपने लिया टू पी वाई, ठीक है, तो आप इसकी नॉन बॉन्डिंग अगर ना करें, अगर साई ए प्लस बी करें सेम फेज में, तो सेम फेज में इसके ऊपर में ये जुट गया और नीचे में ये जुट गया, सही है, ये जुटा ऊपर, ये नीचे, ये हो गया pi two P bonding molecular orbital.
अब नीचे आ जाए, एंटी बॉन्डिंग के टर्म में रिपल्सिव फोर्स ज्यादा होता है अट्रैक्टिव से, तो ये दोनों रिपेल करेगा, ये दोनों रिपेल करेगा, तो ये वाला इधर चले आएगा, छोटा हो जाएगा हालाँकि, ये वाला इधर और ये वाला इधर और ये वाला इधर, सामने ऑपोजिट फेज ना आएगा, ऑपोजिट फेज लेंगे आप एंटी बॉन्डिंग के लिए, तो ये दो nucleus plus minus minus plus. तो जरा सोचिए ये किस तरह का ओवरलैप होगा, ऐसा ओवरलैप होगा। कार्बन के पास ये पेयर है प्लस माइनस, और ये सी है, सिग्मा बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, सी एन है, और इस सी एन के पास एंटी बॉन्डिंग है, ठीक है, प्लस माइनस माइनस प्लस, ये आपने दिया है, यही आपने BACKBONDING करी है। समझ में आया? तो ये काफी इफेक्टिव BACKBONDING हुआ, इसीलिए यहाँ से वो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हट गया और ये तीन जगह पर आया। और इसके स्ट्रक्चर को देखें कितना खूबसूरत स्ट्रक्चर है, हर जगह आपको ट्रिपल बॉन्ड रखना है और ये कुल मिला के इस पर एक माइनस आप दिखाएँगे जो एक नेगेटिव चार्ज डिलोकलाइज हो गया तीन पोजीशन पर, तो हाइब्रिडाइजेशन कार्बन की इस तरह से sp2 हो गई और प्लेनर हो गया ये। क्या दोस्त जबरदस्त एग्जाम्पल था या नहीं? अच्छे से क्लियर हुआ या नहीं? हमने C C N whole three minus दिखाया, इसमें हमने पहले लिखा कि BACKBONDING नहीं होगी, एक आम स्टूडेंट, आम जिंदगी, मेंटोस जिंदगी, magicalinorganic वाली जिंदगी जो स्पष्ट है, BACKBONDING नहीं होगी, लेकिन, लेकिन कैसी भाई, ये तो पॉसिबिलिटी तो है, दिख रहा है रेजोनेंस हो सकता है, बट रेजोनेंस में मेरा ये मसला है, रेजोनेंस इस चीज को इसलिए एक्सप्लेन नहीं कर सकता है। अगर आप रेजोनेंस लेंगे तो एक पहला पॉइंट सी डबल बॉन्ड है, बॉन्ड ऑर्डर इसका कम हो जाएगा, बॉन्ड लेंथ इसका बढ़ जाएगा, लेकिन इसका बॉन्ड लेंथ उतना बढ़ता नहीं है प्रैक्टिकली। दूसरी बात, हाइब्रिड में दोनों का कंट्रीब्यूशन sp2 का भी sp3 का भी, जब sp3 का कंट्रीब्यूशन अच्छा खासा होगा तो ओवरऑल जो आपका हाइब्रिड स्ट्रक्चर होगा वो पिरामिडल होगा, लेकिन practically this molecule is planar, practically this molecule is planar, इसीलिए एमओटी का कॉन्सेप्ट लगाना पड़ा। जैसे आपके दिमाग में हो सर अब, अब कैसे जाने, हम कैसे जाने कि एमओ, एमओटी लगा दे, इससे पहले वाले में तो कहीं नहीं लगाए। एक्चुअली सीएन ग्रुप देख के, सीओ ग्रुप देख के, एनओ प्लस ग्रुप देख करके, ये सब देख करके आपको एमओटी के लिए हमेशा एक्टिव रहना। ये गांठ बाँध ले अच्छे से, जहाँ भी केमिस्ट्री में सीएन आए, सीओ आए, एनओ प्लस है, उसका आइसोइलेक्ट्रॉनिक सब्सटेंस टाइप का है, तो आप एकदम बैकबॉन्ड इसके लिए vacant orbital pi star two P के लिए रेडी रहे, उसमें हाई एबिलिटी।
ठीक है, तो सीएन के पास, सीएन ग्रुप के पास vacant pi star two P anti bonding है, जिसमें इसका पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स गया, हमने ओवरलैपिंग भी दिखाया कि किस तरीके से होगा, और इस तरीके से फ्लैट प्लेनर मॉलिक्यूल हुआ, एग्जैक्ट प्लेनर मॉलिक्यूल हुआ। और मतलब इसके एक इंपॉर्टेंट बात कि सीएन बॉन्ड लेंथ जो है, सीएन, वो ऑलमोस्ट साइनाइड के क्लोज होगा, ऑलमोस्ट साइनाइड के क्लोज। हाँ, साइनाइड इतना नहीं होगा, उससे थोड़ा बड़ा होगा, समझ सकते हैं, क्योंकि यहाँ से भी पता चल रहा है बॉन्ड ऑर्डर कम हो गया, पता चल रहा है बॉन्ड ऑर्डर कम हो गया, डबल बॉन्ड हुआ। लेकिन ये कह रहा है कि बॉन्ड लेंथ बहुत बड़ा होगा, लेकिन ये कह रहा है कि बॉन्ड लेंथ बहुत बड़ा नहीं होगा क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड मेंटेन है, लेकिन फिर भी बड़ा क्यों? क्योंकि एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन जाने से बॉन्ड लेंथ बढ़ता है, आपने कोऑर्डिनेशन में कार्बोनिल वगैरह भी पढ़ा होगा, ठीक है। तो इसके एंटी बॉन्डिंग में जाने से थोड़ा बॉन्ड लेंथ बढ़ा, लेकिन सी सी एन का बॉन्ड लेंथ अभी भी साइनाइड के बॉन्ड लेंथ के क्लोज होगा C C N three minus में। क्या आपको अच्छे से समझ में आया? बढ़िया से एक बार बताइए मेरे को प्लीज, और स्क्रीनशॉट भी ले, लेकिन अच्छे से आया या नहीं एक बार बताएँ प्लीज। आइए नेक्स्ट एप्लीकेशन में ले चलता हूं आपको। आ, बड़ा आप लोगों का पढ़ा हुआ application C H F three C H C L three acidic strength, बहुत कॉमन। ए या बी किसका ज्यादा? और आपके पास एक साथ मैंने दो एप्लीकेशन डाला है, C H F three, C H C L three और C H three F, C H three C L. पहले वाले में ध्यान से, पहले वाले को इसको ए बी में बता दे कौन ज्यादा होगा, और दूसरे वाले में सी डी में बता दे कौन ज्यादा होगा। मतलब आपका एक साथ दो आंसर आएगा। जैसे मान लीजिए बी सी, या मान लीजिए ए डी, या मान लीजिए बी डी, या मान लीजिए ए सी, यही कुछ जवाब आएगा। तो जो बड़ा वाला आएगा उसको रखना है। जैसे ए बी में मान लो ए पहले आया, ए ज्यादा आया तो ए लिखेंगे, बट दोनों का जवाब मेरे को एक साथ चाहिए। ये नहीं कि पहले वाले क्वेश्चन का दिया और बाद वाले का बाद में दिया। आप एक मिनट का टाइम ले, मैं एक मिनट वीडियो से हट जा रहा हूं, बट मेरे को दोनों जवाब एक साथ चाहिए प्लीज।
सुजीत ने जवाब दिया है बी और C. Surya Prasad C H three F, नहीं सुजीत ने चेंज किया बी डी, और बाकी लोगों ने अभी तक दिया भी नहीं है। स्वमकर, आपका नाम समझ में नहीं आ रहा है। Brahma A and D, Ram Govind A and C, Abhay Dubey A B C D, ये तो आप क्वेश्चन ही बदल दिए। सुभाष डी, दिशा बी, B D Abhinav B D. चलिए आइए मैं सॉल्व करता हूं अब अच्छे से देख लें प्लीज, आ जाइए आ जाइए, मैं अब सॉल्व करता हूं। देखें, सबसे पहले आपको तो कंजुगेट बेस बनाना पड़ेगा क्योंकि कोई ऑक्सी एसिड तो है नहीं, तो आपका आ गया सी एफ थ्री माइनस, और कंजुगेट बेस जब आपने बनाया तो आपका आया C C L three minus. इसी C C L three minus में अभी हमने साइनाइड लगा दिया तो ये प्लेनर हो गया था। अब मेरे को देखना है कि टू पी से निकल रहा है और थ्री डी में जा रहा है, बट इनइफेक्टिव BACKBONDING है। अच्छे से देखेंगे, इनइफेक्टिव BACKBONDING है, ठीक से देखें। और इसीलिए हाइब्रिडाइजेशन कार्बन की sp3 ही रह जाएगी और शेप इसका पिरामिडल ही रह जाएगा। पॉइंट पॉइंट ये है कि यहां पर कुल मिला के इनफेक्टिव BACKBONDING है, लेकिन ये इसके तीन डी ऑर्बिटल में डिलोकलाइज हो रहा है। मतलब ये एक माइनस तीन जगह पर डिलोकलाइज हो रहा है, तीन पोजीशन पर डिलोकलाइज हो रहा है। तो एनायन का जो चार्ज डेंसिटी है, इलेक्ट्रॉन का जो यहां पर कार्बन साइट पर चार्ज डेंसिटी है, ये डेफिनेटली कम हो जाएगा इससे, क्योंकि तीन पोजीशन पर ये कम बढ़ रहा है। तो कंजुगेट बेस को अगर मैं देखूं तो ये वाला कंजुगेट बेस की स्टेबिलिटी ज्यादा है, क्योंकि इसमें नो डिलोकलाइजेशन ऑफ चार्ज। कुछ लोग सोच रहे होंगे सर आप चार्ज की डिलोकलाइजेशन पर क्यों जा रहे हैं, BACKBONDING ही तो डिसाइड कर दे रहा है। एग्जैक्ट कॉन्सेप्ट को तो समझना जरूरी है ना, क्योंकि सामने वाले में फिर क्या सिचुएशन आ जाए उसके अकॉर्डिंग कब क्या आ जाए नहीं आ जाए देखना है। तो स्टेबिलिटी उसकी ज्यादा है। अच्छा, स्टेबिलिटी क्यों ज्यादा है? तो एक तो BACKBONDING से और प्लस डिलोकलाइजेशन ऑफ चार्ज से, प्लस डिलोकलाइजेशन ऑफ चार्ज से, क्योंकि चार्ज का डिलोकलाइजेशन बहुत बड़ा फैक्टर है, आपको पता होगा। रेजोनेंस में क्यों अक्सर ऐसा होता है कि mostly most of all cases में, ज्यादातर की बात कर रहे हैं, सारे की नहीं, मोस्ट ऑफ ऑल केसेस में क्यों रेजोनेंस स्टेबिलिटी को बढ़ा देता है?
क्योंकि रेजोनेंस में आपका चार्ज डेंसिटी कम हो जाता है, डिस्पर्स कर जाता है, बट जाता है। चाहे वो लोन पेयर हो, पेयर हो, लोन पेयर ना बोले पेयर हो, अनहाइब्रिड पेयर हो, वो भी अलग अलग जगह, तीन जगहों पर, दो जगह पर या चार जगह पर ऐसे डिलोकलाइज करके फैल गया, या अगर वो माइनस नेगेटिव चार्ज है तो वो भी कई साइड पे बट के negative charge average charge density को कम कर लेता है। जैसे C C N three minus था तो एक माइनस तीन पोजीशन पर डिलोकलाइज हो गया तो minus one by three, minus one by three, minus one by three charge create किया। इसलिए डिलोकलाइजेशन ऑफ चार्ज को आप हल्के में नहीं लेंगे। आपने सुना होगा कि H F H C L H B R H I है। आप जानते होंगे कि आखिर नीचे जाने पर एसिडिक स्ट्रेंथ क्यों ज्यादा होता है, क्यों हो जाता है इस हाइड्रा एसिड में? क्योंकि जब आप H plus release करते हैं तो फ्लोराइड है और आयोडाइड है, इसके पास ये डिलोकलाइजेशन, चार्ज डिलोकलाइजेशन बढ़ गया, तो चार्ज, क्योंकि ये एक माइनस छोटे वॉल्यूम में, एक माइनस बड़े वॉल्यूम में, तो चार्ज डेंसिटी जब कम हो जाएगी तो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, तो कंजुगेट बेस की स्टेबिलिटी बढ़ने से आपका बढ़ गया एसिडिक स्ट्रेंथ। तो मेरी बातों को आप अच्छे से समझें, चार्ज का डिलोकलाइजेशन कोई मामूली चीज नहीं है, चार्ज का डिलोकलाइजेशन बड़ा फैक्टर है। एक माइनस तीन जगह पर डिलोकलाइज किया, इसीलिए, और प्लस BACKBONDING भी थी, तो कुल मिलाकर के तो फाइनली इन दोनों में एसिडिक स्ट्रेंथ किसका ज्यादा हो गया, किसका ज्यादा हो गया, सी एच एफ थ्री से ज्यादा C H C L three. अब आ जाए उस पे, सेकंड वाले पे अच्छे से आ जाए, ध्यान दे प्लीज, आ जाए सेकंड वाले पे। अब यहां पर अगर मैं बात करूं तो यहां भी H plus release कराया जाए, तो C एक फ्लोरीन और यहां भी H plus release कराया जाए, C सही है, सॉरी हाइड्रोजन है दो जगह। अब देखिए आप, इस बार फिर से BACKBONDING हो रही है। एक्चुअली इसको डी ऑर्बिटल रेजोनेंस के नाम से जानते हैं, हमने आपको पढ़ाया था पिछले लेक्चर में। Two P pi three D pi, ineffective back bonding फिर से हो रही है, अच्छे से देखेंगे तो ल-, और यहां कोई BACKBONDING इस तरीके की नहीं है, तो लग रहा है कि स्टेबिलिटी ज्यादा है। ध्यान से देखें, लेकिन पॉइंट को देखें अच्छे से, पॉइंट को देखें, ये BACKBONDING काहे का BACKBONDING भाई? जब आपका एक ही पोजीशन पर वो पाई रह गया, वो नेगेटिव चार्ज डिलोकलाइज ही नहीं हुआ, इसीलिए ये एकदम यूजलेस इफेक्ट देगा।
ये यूजलेस इफेक्ट देगा। नहीं समझे मेरी बात को? पॉइंट ध्यान से, यहां पर आपके BACKBONDING ने आपके चार्ज को तीन जगह पर डिलोकलाइज किया, नेगेटिव चार्ज को, और आपका BACKBONDING यहां चार्ज को डिलोकलाइज ही नहीं कर पा रहा, वो एक ही जगह पर डिलोकलाइज्ड है, वहीं पर है वो। इसीलिए आपके चार्ज के डिलोकलाइजेशन से, इस बार BACKBONDING से चार्ज का डिलोकलाइजेशन नहीं हो रहा है, इसीलिए ये इफेक्ट उतना यूजफुल नहीं हुआ। लेकिन वहीं पर इसके पास माइनस आई इफेक्ट है, ज्यादा इफेक्टिव इसके रिस्पेक्ट में, ये ज्यादा इफेक्टिव है, तो more effective minus I effect contributes more stability. अच्छे से देखें, अच्छे से देखें, फिर मैं कंक्लूज कर रहा हूं। तो स्टेबिलिटी इसकी ज्यादा हो जाएगी, इसीलिए एसिडिक इस बार CH3F की ज्यादा होएगी CHCl3 से, CH3Cl से। ध्यान से देखें मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि आपका जो BACKBONDING है, ठीक है, इसलिए मैं शुरू से बोल रहा था कि आप BACKBONDING BACKBONDING पे चले जाते हैं, लेकिन ये देखें आप, इस बार BACKBONDING से आपके आखिर एनायन की स्टेबिलिटी आप विथड्रॉवल ग्रुप लगाते हैं ना जी, तो ये नेगेटिव चार्ज तीन पोजीशन पर डिलोकलाइज हुआ, यह अच्छा खासा डिलोकलाइजेशन है, इसीलिए इसको स्टेबिलिटी ज्यादा मिली, जबकि यहां भी इसके पास माइनस आई इफेक्ट ज्यादा था, इसके पास माइनस आई इफेक्ट ज्यादा था, बट चार्ज डिलोकलाइज नहीं किया। चार्ज का डिलोकलाइजेशन बड़ा फैक्टर है। आप सोचें एक मिनट, मेरी बात को सोचें एक मिनट, हमने क्यों ये एग्जांपल लिया H F H C L H B, ध्यान से, जब आप पीरियड में हाइड्रा एसिड को डिस्कस करते हैं या ऑक्सी को ही डिस्कस करते हैं, आप हमेशा बोलते हैं कि सर जिस बॉन्ड में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा होगा, ठीक है सर, उस बॉन्ड में आयोनिक कैरेक्टर ज्यादा होगा, तो सर वाटर में जाकर के आयोनाइज होने की टेंडेंसी ज्यादा होगी और वो एसिडिक ज्यादा होगा। सर ये बड़ा फैक्टर है, डेफिनेटली है। यही वजह है कि आप बोलते हैं कि एचएफ की एसिडिक स्ट्रेंथ अमोनिया से काफी ज्यादा है, क्योंकि एचएफ बॉन्ड में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस दो का है और अमोनिया में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एनएच बॉन्ड में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस 0.9 का है। तो एचएफ का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा होने के कारण बॉन्ड में आयोनिक कैरेक्टर ज्यादा है, तो एसिडिक मतलब H plus release या वाटर में आयोनाइज तुरंत होगा इसके रिस्पेक्ट में। और जब आप ग्रुप में आते हैं एचएफ वर्सेज HI में, जरा सोचे HI में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कितना कम है, सोचे जरा मेरी बात को, HI में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस दोस्त कितना कम है, लगभग है ही नहीं।
लगभग है ही नहीं। Delta X E N difference 0.5 का है और यहाँ पर ई एन डिफरेंस 2 का है। तो जरा सोचे कितना ई एन डिफरेंस है। इसीलिए इसको ज़्यादा एसिडिक होना चाहिए, इसको ज़्यादा एसिडिक होना चाहिए, इसको कम होना चाहिए, लेस एसिडिक होना चाहिए। लेकिन क्या कहानी ऐसी है? ऐसी कहानी है, ये एसिडिक में ज़्यादा नहीं है दोस्त, एचएफ से बहुत बहुत ज़्यादा एसिडिक है एचआई। आपको पता है, सोचो कौन सा फैक्टर इसको सपोर्ट किया, जबकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कोई मामूली फैक्टर नहीं होता। आयोनिक बॉन्ड क्यों पानी में जाके तुरंत आयोनाइज हो जाता है? कोवेलेंट बॉन्ड कभी वाटर में जाके आयोनाइज नहीं होता नॉर्मली। चीनी को पानी में डालते हैं, शुगर को पानी में डालते हो तो क्या आयन में कन्वर्ट कर जाता है? नहीं। लेकिन NaCl को डालते हो तो करता है, क्यों? लाइक डिजोल्व्स लाइक, पोलर वाले में उसको पोलराइज करना इजी है उसके लिए। तो आयोनिक कैरेक्टर इसमें बहुत ज्यादा है, इस बॉन्ड को चाहिए वाटर में जाके तुरंत H plus देना इररेस्पेक्टिव ऑफ इसके, लेकिन ये बहुत ज्यादा एसिडिक है क्योंकि कहीं ना कहीं जो H plus release करके कंजुगेट बेस बन रहा है उसमें एक माइनस F minus पर भी है और एक माइनस आई माइनस पर भी है। F minus periodic table का स्मॉलेस्ट एनायन है, स्मॉलेस्ट एनायन याद रख सकते हैं आप, smallest anion of periodic table. तो वहाँ पर नेगेटिव चार्ज को डिलोकलाइज करने के लिए वॉल्यूम कम मिलेगा तो एवरेज चार्ज डेंसिटी बहुत होएगी। आई माइनस का साइज बहुत बड़ा है, नेगेटिव चार्ज को डिलोकलाइज करने के लिए बहुत वॉल्यूम मिलेगा, बहुत स्पेस मिलेगा, तो एवरेज चार्ज डेंसिटी जब एनायन का कम, क्योंकि एनायन है ये, एनायन मैटर करता है, नॉर्मल कंपाउंड नहीं है N S I H three whole three, N C H three whole three, N G H three whole three, समझ रहे हैं ना आप, नॉर्मल नहीं है, यहाँ एनायन है। तो एनायन में चार्ज डेंसिटी बहुत मैटर करता है, हमेशा मैटर करता है। आपको इस एग्जांपल से चार्ज डेंसिटी का महत्व समझ में आ गया होगा एनायन का, कंजुगेट बेस का। तो यहाँ भी यही हिसाब किताब है, एनायन में चार्ज डेंसिटी डिस्पर्स होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये माइनस आई इफेक्ट पर भारी पड़ गया ये, लेकिन यहाँ पर चूँकि चार्ज डेंसिटी डिस्पर्स ही नहीं हुआ, वो एक ही जगह पर रह गया, इसीलिए माइनस आई इफेक्ट मात्र एक फ्लोरीन रहते हुए भारी पड़ गया और तीन तीन फ्लोरीन रहते हुए माइनस आई इफेक्ट भारी नहीं पड़ा। तो इस एग्जाम्पल को ऐसे मैं याद भी रखता हूँ, स्कूल डे से मैं याद रखता हूँ, जिसमें माइनस आई लगना चाहिए उसमें नहीं लगा, जिसमें नहीं लगना चाहिए उसमें लग गया। नहीं समझे? एक्चुअली तीन तीन फ्लोरीन ग्रुप है तो मैं ऐसे याद रखता हूँ कि जिसमें माइनस आई लगना चाहिए उसमें नहीं लगा, और जिसमें माइनस आई नहीं लगना चाहिए क्योंकि एक ही फ्लोरीन है उसमें लग गया। लेकिन कॉन्सेप्ट इसके पीछे ये नहीं है, कॉन्सेप्ट क्या है कि एक्चुअली चार्ज का डिलोकलाइजेशन करवाया इस BACKBONDING ने। तीन जगह पर एवरेज चार्ज डेंसिटी एनायन का काफी कम हो गया, इसलिए इस एनायन की स्टेबिलिटी ज्यादा हो गई, तो ये मोर एसिड हो गया इसका रिलेटिव एसिड। और यहाँ पर आपने जब H plus release किया तो आपका एवरेज चार्ज डेंसिटी घटा ही नहीं यहाँ पर, क्यों? एक ही जगह पर रह गया वो नेगेटिव चार्ज, इसीलिए माइनस आई इफेक्ट डोमिनेट कर गया। तो फाइनली स्टेबिलिटी आपकी इस एनायन की ज्यादा है, तो एसिडिक स्ट्रेंथ CH3F की। क्या समझ में आया? क्लियर हुई चीजें?
बताएँ एक बार प्लीज, प्लीज बताएँगे सभी लोग। आइए नेक्स्ट पेज में हम लोग अलग-अलग एरिया में हमने आपको एप्लीकेशन करवाया, p-block में भी बहुत वेरिएशन लाया, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हमने लगाए, BACKBONDING में माइनस आई इफेक्ट से लड़ाई करवाई उसकी, ग्रुप रिपल्सन से लड़ाई करवाई, रेजोनेंस से लड़ाई करवाई, एंटी बॉन्डिंग से लड़ाई करवाई, बहुत जगह पे हमने लगाया। जब इतना हम लोगों ने लगाया है तो एक और एरिया में हम लोग अब डी ब्लॉक में एंटर करें, जिसको आप अक्सर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में पढ़ते हैं और करते हैं। उसका एक दो एग्जांपल लेता हूं, क्योंकि मेरे को उम्मीद है कि वो मेरे लेने से पहले ही आपको आता होगा अच्छे से, फिर भी मैं ले रहा हूं। मेरा यह सवाल है, NiCO whole four, COCO whole four minus and FeCO whole four two minus, इन तीनों में carbon oxygen bond length right या लेफ्ट किधर ज्यादा होएगी? Carbon oxygen bond length right या लेफ्ट किधर ज्यादा होएगी? Carbon oxygen bond length. चलिए एक जवाब आया right due to synergistic effect. और कोई? सुभाष जी ने दिया लेफ्ट साइड, सूरज प्रसाद ने दिया राइट साइड, और भी लोग बताएँ। अभय ने दिया है लेफ्ट साइड, नहीं सॉरी राइट साइड, नहीं नहीं लेफ्ट दिया, लेफ्ट ए की तरफ।
ब्रह्मा ने दिया है सबसे बड़ा A then B then C, मतलब लेफ्ट साइड। और भी लोग बताएँ। अभिनव ने दिया है C greater than B greater than A, मतलब right side. Sonu Yadav right side. चलिए अब मैं एक्सप्लेन करूं, बट अभी भी ज्यादा लोगों ने जवाब नहीं दिया है, कम लोगों ने जवाब दिया है। मैं एक्सप्लेन करता हूं। चूंकि ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का एरिया है और अच्छा एरिया है, बड़ा एरिया होता है और वहां से क्वेश्चंस भी आते हैं, तो बड़ा इजी नहीं होगा मेरे लिए कि अभी आप जिनको थोड़ा, जिनका ये पोर्शन वीक हो उनके लिए भी कि उनको समझा सकूं। कोशिश करता हूं, जरा आ जाए। जो कार्बोनिल कॉम्प्लेक्सेस हैं इसमें कहानी ऐसी होती है कि जब आप, अ, निकल, जैसे मान लो कि N I C O whole four की कहानी है, ठीक है, तो आप यहां पहले हाइब्रिडाइजेशन निकाल लेते हैं। आपका हाइब्रिडाइजेशन sp3 आता है टेट्राहेड्रल, कोऑर्डिनेशन में एस एल एफ ई लगा के स्ट्रॉन्ग लिगेंड फील्ड इफेक्ट। तो कहानी को जरा अच्छे से देखिए, आपका ये निकल मेटल है, अच्छे से देखिए, कुछ चीजें शायद आप नहीं जानते होंगे, हेबर्स एक्सप्लेनेशन है ये। निकल है आपका थ्री डी एट और four S zero, sorry, four S two और फोर पी जीरो ऐसा है। और आपको जब ये कार्बोनिल का एस एल एफ ई आपने लिया तो सारी चीजें की पेयरिंग हो गई, ठीक है। इसमें आप सी एफ टी नहीं लगा सकते, आपको पता होना चाहिए शायद कार्बोनिल कॉम्प्लेक्स में सी एफ टी नहीं लगता। तो आ जाइए आप, तो आठ इलेक्ट्रॉन्स डी एट वाले आपके ये हैं और एस वाले भी पेयरिंग इफेक्ट से यहां आ गए, तो आपका फोर एस वैकेंट है, फोर पी वैकेंट है और आपका ये फोर डी है।
ठीक है, चलिए अच्छे से देखें। अब आपका कार्बोनिल है सामने में, ठीक से, तो आपका ये हाइब्रिडाइजेशन करके sp3 बन गया। तो आपने जब sp, अब ये ना 4s रहा ना 4p रहा, सब मिक्स होके sp3 हो गया। आपका ये चार हाइब्रिड ऑर्बिटल आया, इन चारों का नाम अब आपने ना 4s 4p लिया, sp3 लिया। अच्छे से देखेंगे दोस्त, अब आपका कार्बोनिल जो है वो पेयर को कंट्रीब्यूट कर रहा है इसमें, लेकिन सिनर्जिक इफेक्ट के थ्रू चूँकि ऐसा करने से सिनर्जिक इफेक्ट होता क्यों है, किन्हीं को पता है? एक्चुअली जब आप ऐसा करते हैं तो ऐसा करने से ये न्यूट्रल एटम है, तो जब आप पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इसके वैकेंट ऑर्बिटल में देते हैं, यही कर रहे हो ना, तो इससे मेटल पर नेगेटिव चार्ज एक्यूमुलेट होता है। ये बहुत कम लोग इस बात को बोलते हैं। BACKBONDING करवा दिया, लेकिन उनको पूछो कि क्यों ये हुआ, तो बस बॉन्ड को मजबूत करने की कवायद बोल देते हैं। मैंने बोला कि एक्चुअली नेगेटिव चार्ज का एक्यूमुलेशन होता है, क्योंकि आप कोऑर्डिनेट बॉन्ड को तोड़ते हैं तो क्या होता है, कोई भी एक कोऑर्डिनेट बी को तोड़ोगे तो क्या होगा, जिसके तरफ जाएगा वो नेगेटिव चार्ज ले लेगा। तो मेटल पर नेगेटिव चार्ज का एक्यूमुलेशन थोड़ा अनरियलिस्टिक है, इसीलिए उस नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रल करने के लिए ये BACKBONDING करता है। कहां पे, इसके वीबीटी फेल है, क्योंकि वीबीटी के तो हिसाब से इसमें वैकेंट है ही नहीं, तो vacant pi star two P, वही सी एन माइनस की तरह pi star two P anti bonding molecular orbital में। जरा अच्छे से मेरी बात को देखेंगे, सीखेंगे, प्लीज प्लीज नजरें एकदम जमाए रखें, ठीक है। ये BACKBONDING क्यों किया, क्यों किया? Due to neutralise, neutralise, sorry due लिखा, to neutralise the accumulation of negative charge. थोड़ा सा छोटा लिखा है मैंने, लेकिन आपको देखना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारी बातें लिखनी है। Accumulation of negative charge, negative charge के एक्यूमुलेशन के लिए इसने नहीं BACKBONDING किया, क्योंकि इस पे नेगेटिव चार्ज चला गया कोऑर्डिनेट बॉन्ड से। जब आपने एक कोऑर्डिनेट बी को तोड़ा तो ये ए प्लस जो बी माइनस आता है, तो नेगेटिव चार्ज का एक्यूमुलेशन हो गया, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए उसने BACKBONDING फेंका, तो BACKBONDING फेंका तो कहां पे, तो वीबीटी कहता है मेरे पास खाली नहीं है, तो एमओटी कहता है सीओ ग्रुप के पास खाली है, सीएन के पास खाली है, एनओ प्लस के पास खाली है, नहीं तो ये BACKBONDING हुई। एमओटी पढ़ाऊंगा तो बहुत मजेदार तरीके से समझाऊंगा, अभी इन शॉर्ट में समझा रहा हूं। तो ये हुई। अब जरा ये, ये BACKBONDING कैसे हुई, तो इसके पास इलेक्ट्रॉन कौन सा है, डी में, तो थ्री डी से निकला और पाई स्टार टू पी में गया, नहीं थ्री डी से निकल के पाई स्टार टू पी में BACKBONDING हुई, काम से आए वो थ्री डी में डी एक्स वाई है, डी वाई जेड है, डी जेड एक्स है, D x square minus y square है और डी जेड स्क्वायर है। इन दोनों को आप भूल जाए, किन दोनों को, D x square minus y square और डी जेड स्क्वायर को, क्योंकि D x y, D y z और डी जेड एक्स ये तीनों पाई बनाते हैं, डेल्टा बनाते हैं, लेकिन D x square minus y square ये सिग्मा तो बना सकते हैं लेकिन पाई कभी नहीं बनाते हैं, डेल्टा बना सकते हैं। और डी जेड स्क्वायर सिग्मा बना सकता है, ना पाई ना डेल्टा बना सकता है। तो आपने क्या देखा, ये दोनों पाई नहीं बना सकता है, can not form pi bond. अच्छे से देखेंगे, बढ़िया से, नजरें बिल्कुल नहीं हटा सकते आप, बिल्कुल नहीं, ठीक है, अच्छे से आ जाए। तो ये दोनों पाई नहीं बना सकते हैं, तो आपके पास जो वो BACKBONDING करेगा एक्चुअली यही तीन कर सकता है। अब ध्यान दें, तो आपको मैंने बोला, ध्यान से, आपको मैंने बोला कि इसमें जो BACKBONDING होगी, अब यही तीन पाई मिलके इनके चार ऑर्बिटल को कवर करेगा, ठीक है, यही तीन पाई मिलके इनके चार ऑर्बिटल को कवर करेगा। क्या बनाएगा, पाई बनाएगा, पाई बैक डोनेशन। ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी, सारे के सारे नहीं हो सकते हैं, यही तीन मिलकर के चार। मतलब मेरे कहने का मतलब क्या है, एक टाइम पर मैक्सिमम कितने पाई बॉन्ड्स यहां हो सकते हैं, तो तीन। यही हेबर का एक्सप्लेनेशन है कार्बोनिल में। चारों पर BACKBONDING नहीं हो सकती है, मेरी बात को समझें। लोगों के दिमाग में चलता है कि चारों पर BACKBONDING हो गई, ठीक है, फिर वो रेजोनेंस इफेक्ट के थ्रू इक्वलाइज हो गया, लेकिन पाई बॉन्ड्स कितने हैं, तीन। जैसे मान लो आपसे कोई बोलता है कि दोस्त फॉस्फेट में पीओ बॉन्ड ऑर्डर कितना है, तो आप क्या बोलते हो कि पहले स्ट्रक्चर बनाऊंगा मैं, और एक ही डबल बॉन्ड है जो तीन जगह जाएगा, इसलिए bond order two one three one four four by three हो गई। बोलते हो ना, क्योंकि एक डबल बॉन्ड है वो तीन जगह जाएगा, तो वन जो है वो वन बाय फोर पर बट गया, ठीक है। Two one three one two four five, sorry sorry गलत लिख दिया मैंने, फाइव बाई फोर। तो क्या हुआ देखो, एक बॉन्ड हर जगह है और एक पाई चार जगह डिलोकलाइज किया तो one plus one by four हो गया, इसलिए फाइव बाई फोर। तो वही चीज यहाँ पर हो रहा है कि अगर आपको यहाँ पर N I C bond order में बोलूं कितना है, जरा ध्यान दे, तो तीन पाई ने तीन चार पोजीशन को कवर किया है, तो वन प्लस तीन पाई ने चार को कवर किया है। अब समझ में आया सेवन बाय फोर। क्लियर हुई मेरी बात? तीन पाई ने चार पोजीशन को कवर किया है, इसलिए one plus three by four. तो जो आपका बॉन्ड ऑर्डर है वो सेवन बाय फोर मतलब वन पॉइंट सेवन फाइव, ये बॉन्ड ऑर्डर है। अब आ जाओ मेरी बातों को अच्छे से समझे, कुछ बातें एक्स्ट्रा हमने डिस्कस कर दी, हालाँकि उसको इस क्वेश्चन से लेना देना नहीं था फिर भी। अब पॉइंट है, ये जो बैक डोनेशन है ये ज्यादा तब होगा जब नेगेटिव चार्ज ज्यादा आएगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि हमने क्या बोला, इसी नेगेटिव चार्ज के एक्यूमुलेशन के कारण तो BACKBONDING होती है। तो अगर आपके पास मेटल पर नेगेटिव चार्ज का एक्यूमुलेशन ज्यादा है तो आपकी BACKBONDING ज्यादा होएगी। अगर BACKBONDING ज्यादा होएगी तो एंटी बॉन्डिंग में सीओ एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी दोस्त। अगर सीओ एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई तो एंटी बॉन्डिंग में बॉन्ड इलेक्ट्रॉन जाने से बॉन्ड ऑर्डर घटता है, बॉन्ड लेंथ बढ़ता है, इसलिए सीओ बॉन्ड लेंथ बढ़ गया, सीओ बॉन्ड लेंथ इंक्रीजेज। तो राइट साइड जाने पर सीओ बॉन्ड लेंथ इंक्रीज किया। क्वेश्चन का सॉल्यूशन एक लाइन में था, बट इसमें सीखने के लिए आपके पास कॉन्सेप्ट्स बहुत सारे थे। जिनको बैक डोनेशन आता है उनके लिए भी कुछ चीजें आई होंगी। जैसे एक चीज तो ये कि आखिर बैक डोनेशन होता क्यों है। सिर्फ सी मेटल और कार्बन के बॉन्ड को सिनर्जाइज स्ट्रॉन्ग करना ही एक रीजन नहीं है। एक उसके पीछे का रीजन लॉजिक बड़ा ये है कि चूँकि most of all metal carbonyl neutral compound होते हैं, मोस्टली न्यूट्रल होते हैं, और जो कटायन एनायन होते हैं या तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं या रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं, आपको पता होगा। तो मोस्ट ऑफ ऑल जो है वो न्यूट्रल होते हैं, CO two CO whole eight, F E two C O whole nine, F E three C O whole twelve, CO four CO whole twelve, M N two CO whole ten, जितना भी आप लिखते हैं मोस्टली क्या बोलते हैं आप? न्यूट्रल। तो चूँकि न्यूट्रल है तो कार्बोनिल जब उनको पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स देगा तो मेटल पर नेगेटिव चार्ज का एक्यूमुलेशन होगा। नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए वो लौटाना चाहेगा। लौटाने का दो फायदा, एक तो इसका नेगेटिव चार्ज न्यूट्रलाइज होगा, प्लस मेटल और कार्बन का बॉन्ड ऑर्डर बढ़ जाएगा, सिंगल के जगह मल्टीपल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा, तो इससे बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगी और ओवरऑल कंपाउंड को फायदा हुआ, स्टेबिलिटी मिली। तो बैक डोनेशन का वो रीजन। फिर हमने समझाया कि लोगों का मानना है कि चारों पोजीशन पर BACKBONDING है, जितने पोजीशन है सब पर, ऐसा नहीं है। आपकी पाई बनाने की औकात कितनी है डिपेंड उस पर करता है। हमने आपको स्पष्ट तौर पे दिखाया, आपके पास पाँच डी ऑर्बिटल है फिलहाल, जिसमें दो डी आपका पाई नहीं बना सकता, इसलिए हमने क्लियर किया तीन डी पाई बना सकता है। तीन डी मिलकर के अब आपके कार्बोनिल के चार ऑर्बिटल को कवर करेगा, मतलब एक समय पर मैक्सिमम तीन पाई हो सकते हैं, मतलब average bond order one plus three by four हुआ मेटल और कार्बन के बीच का, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर यह मालूम चला कि हमारा मेटल कार्बन के बीच कितना बॉन्ड ऑर्डर है थियोरेटिकली। ये हेबर्स एक्सप्लेनेशन के तहत आता है, एमएससी वालों को पढ़ना होता, थोड़ा बहुत उनको जानना होता है। अब उसके बाद इस क्वेश्चन का सोल्यूशन करूँ तो जाहिर सी बात है मेटल का डी इलेक्ट्रॉन जो कार्बोनिल के तरफ गया वो इसीलिए गया कि नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करे, तो भाई साहब नेगेटिव चार्ज यहाँ ज्यादा है क्योंकि ये माइनस जो है वो तो मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया, तो नेगेटिव चार्ज का एक्यूमुलेशन इधर ज्यादा, इसलिए इधर BACKBONDING का अमाउंट ज्यादा होगा। जितना ज्यादा BACKBONDING होगा, जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जाएगा, उतना ही सीओ के एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा, डेंसिटी बढ़ेगी और बॉन्ड ऑर्डर घटेगा। तो बॉन्ड ऑर्डर घटने से बॉन्ड लेंथ इलोंगेट करेगा, तो सीओ बॉन्ड लेंथ इधर इलोंगेट किया। रही बात स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी, वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की, तो वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी इसमें अपोजिट साइड जाएगा, बट अभी उसका एरिया नहीं है, अभी उस पर डिस्कस नहीं कर रहे, तो वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी छोड़ दीजिए, मैंने कुछ बोला ही नहीं। बाकी जो हमने समझाया, क्या आपको अच्छे से समझ में आया, बढ़िया से क्लियर हुआ? एक बार सभी लोग बताएँ, सभी लोग रिएक्ट नहीं करते हैं, कुछ लोग लिखते हैं हाँ, कुछ लोग नहीं लिखते हैं, तो एक बार बताएँ मेरे को, क्लियर हुआ बढ़िया से? बहुत सारी चीजें आप सीखे नहीं सीखे, क्या है नहीं है, बताइए एक बार प्लीज जल्दी से। तो दोस्तों BACKBONDING के लिए एक छोटा सा एग्जांपल और आपके सामने दे रहा हूँ, जरा आप इसको देखें। AsH3 versus AFF3, मैं इसमें बॉन्ड एंगल जानना चाहता हूँ, जल्दी से आप सॉल्व कर दें, एकदम तेजी से आप सॉल्व कर दें। AsH3 and AsF3, किसकी बॉन्ड एंगल ज्यादा है इसमें?
अब अगर आप से बन रहा हो तो बड़ी खुशी की बात है, मैं देख भी रहा हूं सभी लोग सही बना भी रहे हैं, वेरी गुड, सही आप लोगों ने सोचा है। AsH3 और AsF3 में आखिर अगर आपने गलती से बेंट्स रूल लगा दिया तब तो बेंट्स रूल में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव तो लेस एस कैरेक्टर तो लेस बॉन्ड एंगल। अगर आपने गलती से बेंट्स रूल लगा दिया, बार बार मैं यही सिखा रहा हूं कि क्या गलत गलतियां क्या होती है। यहां BACKBONDING है इस डायरेक्शन में, टू पी से निकलेगा और फोर डी में जाएगा, हालांकि इनइफेक्टिव है, है तो इसके कारण ये जो है वो मल्टीपल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा थोड़ा थोड़ा, और मल्टीपल बॉन्ड का जो रिपल्सन है उसके वजह से ये मल्टीपल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा, और इस रिपल्सन के वजह से जो है ठीक से देखेंगे आपका बॉन्ड एंगल इधर वाले का ज्यादा है, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जांपल दिया हमने O C H three whole two, O S I H three whole two, तो O कोई BACKBONDING नहीं होएगी तो नो BACKBONDING, इसीलिए हाइब्रिडाइजेशन ऑक्सीजन की sp3 रह जाएगी, लेकिन ग्रुप रिपल्सन है इसलिए लोन पेयर को ओवरकम करेगा मिथाइल भी, और बॉन्ड एंगल 109 डिग्री से बड़ी हो जाएगी, ये आपको समझना पड़ेगा, जबकि यहां lone pair lone pair repulsion है। लेकिन वहीं पर सिलिकॉन के पास जो है देखो टू पी पाई निकलेगा और थ्री डी में जाएगा और ये इफेक्टिव होगा नहीं। अब आप समझ रहे होंगे क्यों, तो ये आपका पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो वहां से डिलोकलाइज ही हो जाएगा, तो हाइब्रिडाइजेशन ऑक्सीजन की sp2 हो जाएगी और बॉन्ड एंगल एकदम इसका बढ़ जाएगा।
तो बहुत तरह के एप्लीकेशंस इस तरीके से हमने किए और आप लोगों का BACKBONDING का कॉन्सेप्ट क्लियर किया। आप लोगों ने जम के एंजॉय किया होगा BACKBONDING के कॉन्सेप्ट को। तो आज के लेक्चर को मैं यही रहने देता हूँ और अब नया टॉपिक कुछ स्टार्ट करने जा रहा हूँ। इसी तरीके से कुछ इंटरेस्टिंग, कुछ नया क्या लेके आता हूँ, आपके भी सजेशंस रिकमेंडेड हैं, आप भी सजेस्ट कर सकते हैं कि क्या टॉपिक स्टार्ट किया जाए इस तरह से। लेकिन जो भी स्टार्ट करूँगा वो ऐसे ही शुरू करूँगा जिनको दूसरे टॉपिक के बेसिक चीजों से ही बस मतलब, जैसे BACKBONDING में थोड़े मोड़े हाइब्रिडेशन की जरूरत थी, थोड़े मोड़े चीजों की जरूरत थी, बेंट्स रूल की जरूरत पड़ी तो मैंने डिस्कस कर दिया। तो कुछ इसी तरीके का टॉपिक मैं लेकर के अगले लेक्चर में आप लोगों के सामने आ रहा हूं। तो मैं कुमार मन्नू एक बार फिर से आप सबों को बोलता हूं थैंक यू मुझे चुनने के लिए, और दूसरों को भी कॉन्वे करें, बताएं कि हमारी InorganicChemistry कैसी है, हमारे चाहे यूट्यूब चैनल से बताएं या हम लोगों के, अ, का जो गूगल का ऐप है उससे आप बताएं, या फिर गूगल पे जाके आप मेरे को रिव्यू भी कर सकते हैं। कुमार मन्नू सर्च मारेंगे तो मिल जाएगा कुछ ना कुछ, ताकि और भी स्टूडेंट्स ढूंढते ढूंढते हम लोगों तक पहुंचे और हम उनकी सेवा कर सकें। ठीक है, तो इसी जज्बे के साथ आप लोग हमें प्यार करते रहें, हम आप लोगों को प्यार करते रहें। मिलते हैं अगले दिन, कुछ धमाका करते हैं। Thank you so much.